ये भाई साहब जैसे अपने Haryana की पहचान है मुर्रा।
जी जी।
मुर्रा भैंस Haryana की पहचान है। मुर्रा के लिए जो फ़ीड है वो ये पहचान बन चुका जी पूरे Haryana में।
हाँ हाँ। जी जी।
सबसे बढ़िया फ़ीड आप अगर पहली बार यूज़ कर रहे हैं, आपको आज तक का सबसे बढ़िया फ़ीड आपको लगे तो यूज़ करो, नहीं तो कॉल कर दे, वापस आ जाएगा।
हम्म हम्म। अच्छा तो रिटर्न पॉलिसी भी है आपकी?
हाँ जी, कोई दिक्कत नहीं भाई साहब,
अगर समझ में नहीं आए या फिर आपका पशु नहीं खा रहा है, अच्छा नहीं महसूस हो रहा तो?
वापिस हमारा है जी, वापिस हमारा है। आपके पशु ने आज तक ऐसा फ़ीड खाया हो, इस चीज़ की गारंटी है हमारी।
हाँ। जी जी।
ये हमारे वाला ही खाया तो भले अलग बात है।
अच्छा, और अगर उसको पसंद नहीं आया तो आप वापस भी मंगवा लो, तो उसके ट्रांसपोर्टेशन कैसे?
हाँ जी, वापिस होगा भाई जी, वो हमारा है।
वो आपका है।
हाँ जी,
ये देखो जी, मेरे हिसाब से इससे सस्ता कुछ हो नहीं सकता आज के दिन। लेकर के जाओ तो भी ट्रांसपोर्टेशन फ्री ऑफ कॉस्ट, वापस आ रहा है तो भी ट्रांसपोर्टेशन फ्री ऑफ कॉस्ट।
एक परसेंट भी कस्टमर ऐसे नहीं है भाई साहब जहाँ से वापस करना पड़ा हो, एक परसेंट भी।
अच्छा, बहुत बढ़िया सर, तो हम तो खुद चाहते हैं जी।
हाँ जी, पूरे दिन में 200 250 बैग बेचते हैं, एक कट्टा भी वापस नहीं होता जी कभी भी किसी भी टाइम।
जी ठीक है, बहुत बढ़िया। तो देखो जी,
किसी भाई का कोई कंप्लेंट है कॉल करो, कोई दिक्कत नहीं है।
जी नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Viraj dairy and farming में। आशा करता हूं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, सुरक्षित होंगे। तो हर वीडियोस में मुर्रा का पशुधन तो कहीं ना कहीं हमारे पशुपालक भाइयों को दिखाते ही हैं। उनका जो दाना चारा है फीड के ऊपर स्पेशल वीडियो आज की लेकर के आए हैं। Jind road Barwala S R cattle feed plant के नाम से जो बोर्ड है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। काफी बड़ा जो प्लांट है वो मैं कहूंगा, पीछे वेयर हाउस देखें, जो बैग्स पे बैग्स हैं वो आपको यहाँ पे मिलेंगे। काफी जबरदस्त जो भरमार और 14 से 15 तरह का जो रॉ मटेरियल से आप यहाँ पे देख सकते हैं वो यूज करके मैं कहूँगा हमारे पशुपालक भाइयों को एक फाइनल ग्राइंडिंग फॉर्म में जो अच्छा फीड है हमारे पशुधन के लिए देते हैं, जिससे न सिर्फ आपका पशुधन दूध बढ़ाएगा बल्कि कहीं ना कहीं मैं कहूँगा हेल्दी भी रहेगा। और काफ़ी सारी जो फाइनल आ, मैं कहूँगा जो फीड के जो बैग्स हैं वो इस तरह के आपको मिलेंगे, इस तरह का कलर आपको मिलेगा। बात करें फीड की तो फीड आप यहाँ पे देखिए, बिल्कुल शुद्धता से भरपूर जो फीड है वो आप देखें, एक एक चीज़ें अलग अलग तरह से डाली हुई हैं, क्योंकि देखिए इंडिविजुअल एक एक चीज़ें डालना हमारे पशुधन के लिए मैं कहूँगा एक टाइम टेकिंग प्रोसेस, बट भाई का क्या है 14 से 15 तरह की चीज़ें रामकेश जी आप यहाँ पे देख सकते हैं मिला करके पशुधन को पशुपालकों को देते हैं ताकि हमारा पशुधन अच्छे से दूध निकालता रहे और अपनी जो सेहत है उसको भी बनाए रखे। तो सीधा लेकर के चलेंगे। नमस्कार Ramkesh Sir, कैसे हो जी?
राम राम भाई साहब, राम राम। ठीक है भाई जी, आप बताओ।
आ, पिछली वीडियो सर मैंने आपकी कवर करी, क्या कुछ फीडबैक, कैसा रिस्पॉन्स आपको मिला?
बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स रहा सभी दर्शकों का, और बहुत अच्छा रिस्पांस आया उनका, रिव्यू लिया भाई कैसा लगा फीड, अच्छे से ऑर्डर आ रहे, बहुत बढ़िया लगा जी।
जी जी, बहुत अच्छा लगा। ठीक है, तो आज भी आ, आज कोई स्कीम में कुछ चेंजमेंट करने वाले? सबसे पहले तो मैं ये, क्योंकि एक स्कीम एक लुभावनी होती है
नहीं, चेंजमेंट कोई नहीं, दस प्लस की होम डिलीवरी फ्री है पूरे Haryana में और रेट अपडेट होते रहते हैं।
जी।
शायद उस टाइम पता नहीं क्या रेट था, आज का रेट साढ़े सत्रह सौ रुपये है जी।
साढ़े सत्रह सौ रुपये का एक बैग,
रेट घट बढ़ सकता लेकिन क्वालिटी सेम रखेंगे, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा किसी भी टाइम।
क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने वाला। ठीक है,
भाइयों, अपने पशु का दूध बढ़ाने के लिए, अच्छे पसाव के लिए और टीका छुड़ाने के लिए एलडीएम के साथ मिल्क मास जेएस की गोली जरूर दें।
और हाँ, आप इसे ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं फ्लिपकार्ट और अमेज़न से।
और यह दोनों हर एक मेडिकल स्टोर पर भी उपलब्ध हैं।
तो Ramkesh Sir, आ, बाहर के कुछ डिस्ट्रीब्यूटर्स जुड़े हैं, वीडियो का कोई बेनिफिट?
बहुत बहुत जुड़े हैं जी।
बहुत जुड़े हैं।
हाँ जी,
ठीक है, आ, कहाँ से शुरुआत करेंगे? रॉ मटेरियल से एक बार सबसे पहले आप वही दिखा दीजिए, ताकि पशुधन के जो पशुपालक हैं उनको एक एक चीज़ के बेनिफिट्स हम बताते चलेंगे।
देखिए जी, इधर देखो जी, चना,
ये है चना जी, चना देखो शुद्धता आप जबरदस्त जी।
मेथी जी,
हाँ, ये मेथी दाना है, ये आप देखें।
तारा मीरा जी,
तारा मीरा आप यहाँ पे देख सकते हैं, स्किन के लिए काफी बेहतरीन, मैं कहूँगा काफी फायदे का सौदा। और गेहूं, कौन सी वैरायटी है सर ये गेहूं में?
गेहूं, ये लोकल गेहूं है साहब, वैरायटी तो नहीं है इसमें।
लोकल गेहूं है। ठीक है, आगे जो देखिए, बिल्कुल साफ सुथरा राजस्थान साइड से जो जो है उसको मंगवाते हैं।
जो राजस्थान का, मक्का बिहार की,
और मक्का आप देखें, स्पेशली यहाँ पे बिहार से मक्का आती है, तो इतनी दूर दूर से राजस्थान बिहार से जो रॉ मटेरियल है ऐसी ऐसी जगह से लेकर के आते हैं।
खड़ देखो साहब,
खड़ आप देखें यहाँ पे कॉटन केक, तो नमी आप देख सकते हैं, तेल की जो मात्रा है बिल्कुल अलग ही यहाँ पे दिखाई दे रही है।
प्योर कच्ची खड़ है जी।
ये देखें, शुद्धता काफी जबरदस्त, काफी बेहतरीन।
छत्तीसगढ़ का गुड़ जी,
छत्तीसगढ़ का गुड़ यूज करते हैं जी, ये आप देखिए,
सीरा वगैरह नहीं डालते जी, गुड़ डालते हैं डायरेक्ट जी।
गुड़ का सीरा आप नहीं डालते। तो Ramkesh Sir एक चीज मैं पूछना चाहूंगा, गुड़ के क्या बेनिफिट्स हैं और जो गुड़ का सिरा हम डालते हैं उसके क्या फायदे हैं?
हम्म। उसमें समय लाते भाई साहब, एक तो बस सीरे में कम खाते हैं पशु, कार्बोहाइड्रेट फास्फोरस बहुत ज़्यादा मात्रा में और एनर्जी सोर्स है, बहुत अच्छा है जी गुड़।
गुड़ के सिरे में, ठीक है जी जी, ठीक है, ठीक है
छत्तीसगढ़ का प्योर गुड़ केमिकल मेडिसिन रहित है जी,
जी। तो इसको भी आप कहीं ना कहीं ग्राइंड करके इसमें मिक्स कर दें।
ग्राइंड करके डालते हैं जी।
बहुत बढ़िया।
चोकर जी, गेहूँ,
चोकर आप यहाँ पे देखें, गेहूं का चोकर बिल्कुल शुद्धता से भरपूर, ये देखें एक एक चीजें आपको दिखाएंगे।
सोयाबीन चूरी जी,
और सोयाबीन की जो चूरी है वो आप यहाँ पे देखिए, काफी काफी बेहतरीन, काफी शानदार।
चने का छिलका जी,
चने का जो छिलका है वो आप देखिए, तो इस इस तरह की चीज़ें आपको मिलेंगी।
बिनोला जी
बिनोला, ये कौन सा है?
उड़ीस उड़ीसा से मंगवाते हैं जी।
उड़ीसा से। तो सर मैंने एक दो फीड प्लांट्स की वीडियो पहले भी कवर करी थी।
हाँ जी। हम्म
आ, कोई सिरसा चिल्की ऐड करता है तो कोई कुछ कोई कुछ।
हम्म हम्म हम्म।
आपने सिर्फ उड़ीसा ब्रांड को ही क्यों चूज किया यहाँ पे?
इसमें तेल अच्छा होता है जी, हीटेड वगैरह नहीं होता ये।
अच्छा,
कहीं से भी खरीदते हैं पहले उसको देखेंगे भाई हीटेड कितना है, उसमें तेल कितना, लैब करवा के तब ये डालने का फ़ायदा, वैसे डालने का फ़ायदा नहीं होता।
ठीक है जी जी, वैसे डालने का फायदा नहीं।
और मेडिसिन केमिकल के तौर पर दो चीज़ें डालते हैं जी, सेंधा नमक और मीठा सोडा, और इसके अलावा कोई मेडिसिन केमिकल नहीं डालते जी।
ठीक है, हाँ। सेंधा नमक आप यहाँ पे देखें, काफी फायदेमंद चीज है, मैं कहूँगा गुणों से भरपूर। यहाँ पे सेंधा नमक न सिर्फ पशुधन को बल्कि हम मानव इंसान को भी कहीं ना कहीं खाना चाहिए। और मीठा सोडा आप यहाँ पे देखें, मीठा सोडा भी सर यूज करते हैं। तो आज ये टाटा कंपनी का है, तो मिनरल मिक्सचर्स वगैरह वो वो डालते नहीं हो।
टाटा कंपनी का यूज़ करते हैं साहब जी, वो नहीं डालते सर, मेडिसिन केमिकल कोई नहीं डालते।
अच्छा, ठीक है जी, हाँ।
मेडिसिन के तौर पे ये दो ही आइटम डालते हैं, मीठा सोडा और सेंधा नमक।
तो एक चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगा, लोग कहते हैं इसमें मिनरल मिक्सचर भी हमने ऐड कर दिया, ये ऐड कर दिया, वो ऐड कर दिया, आपको क्या लगता है?
भाई साहब वो होता है, वो बी सी ग्रेड के जो अनाज यूज़ करते हैं ना, उनको ज़रूरत महसूस होती है। हमारे सभी अनाज आप देख लो, किसी भी टाइम कोई भी भाई आके किसी भी टाइम देख सकता है, सभी अनाज ए ग्रेड के मिलेंगे आपको।
अच्छा जी जी, ए ग्रेड के आपके अनाज हैं, तो इसलिए आपको मेडिसिन केमिकल की जरूरत ही नहीं है।
हाँ जी, मेडिसिन केमिकल की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी साहब, बिल्कुल ज़रूरत नहीं भाई साहब।
ठीक है, तो देखो जी, रॉ मटेरियल जितना भी है एक योजनाबद्ध तरीके से यहाँ पे अरेंज कर रखा है। टेबल के ऊपर देखें, एक एक के सामने इंट्रो के लिए जो आ, मैं कहूँगा स्टिकर है वो लगा रखे हैं, ताकि पता चले कौन से बॉक्स में कौन सी चीज़ है यहाँ पे। और जो फाइनल फीड फॉर्म है वो यहाँ पे ये आती है। तो सर जो गुड़ है उसको आप ग्राइंड करके डालते हो, तो जब ग्राइंड करते हो तो वो चिपचिपा नहीं होता?
वीट हाँ जी, ग्राइंड करके डाल, नहीं छोटे टुकड़े में हो जाता है, चिपचिपा नहीं होता।
छोटे टुकड़े में।
ये चिपचिपा कहाँ से होगा भाई साहब, देखो
अच्छा, क्योंकि गुड़ को अक्सर हम जब कूटते हैं तो हम्म हम्म जी बिल्कुल बिल्कुल।
चमासा है, आठवें महीने की दो तारीख आज, इसकी आवाज़ देखो।
ये देखिए जी, काफ़ी बेहतरीन। तो सर और क्या कुछ कह रहे थे, कुछ बता रहे थे आप, बताएं प्लीज़।
एक कहना चाह रहे थे भाई साहब, एक तो वीडियो देख के मेडिसिन केमिकल वाले कंपनियों वाले बहुत फ़ोन करते हैं, उनसे पर्सनली रिक्वेस्ट करेंगे भैया मेडिसिन केमिकल नहीं डालते आप फ़ोन मत कराया करो।
हम्म अच्छा, ठीक है सर, बहुत बढ़िया।
और दूसरा कस्टमर से करेंगे भैया अपने विश्वास को बनाए रखें, क्वालिटी के साथ कोई भी समझौता नहीं होगा, किसी भी टाइम नहीं होगा।
हाँ जी जी,
रेट मायने नहीं रखता, क्वालिटी मायने रखती है।
क्वालिटी मायने रखती है, बिल्कुल सही बात है सर।
हाँ जी। और दूसरा अपने फीड प्लांट की ये वीडियो अपने नज़दीकी और फीड प्लांटर जो भाई है उनको दिखाओ, उनको बताओ भैया ऐसी ऐसी फीड बनाओ, ऐसी ऐसी तैयार करो।
हाँ जी,
कोई भी फीड प्लांटर है, किसी भी टाइम कोई भी भाई आके अपना फीड प्लांट में देख सकता है क्या क्या डाल रहे हैं, कितना कितना डाल रहे हैं, जिससे अगर उसकी कोई भी हेल्प हो सके तो हम उसके लिए तैयार हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं है जी।
हम्म बहुत बढ़िया। जी जी। तो देखो जी आज हम्म बताएं प्लीज।
और तीसरी तीसरी मैं बात बताऊंगा भाई साहब आपको, अपना फीड ओनली Haryana और पूरे Haryana में सर्विस है साहब।
हम्म हम्म हाँ,
Haryana से बाहर हम नहीं भेज सकते, नहीं देते ही नहीं साहब।
Haryana से बाहर आप सर्विस देते ही नहीं हो। जी।
200-300 बैग का किसी का ऑर्डर है किसी भाई का तो ही Haryana से बाहर पहुंच पाएगा, अन्यथा Haryana से बाहर नहीं पहुंच पाएगा।
हाँ हाँ, ठीक है।
उसके लिए सॉरी, हाथ जोड़ के सॉरी है साहब।
ये देखो जी, बिल्कुल क्लियर कट जो जवाब है, जानकारी है वो दी है। ऐसा नहीं है कि हम यहाँ पे ये कर देंगे वो कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं है जी। Haryana से खुश हैं तो Haryana में अपना काम रामकेश जी ठीक चल रहा है परमात्मा के दया जी।
बहुत बढ़िया चल रहा है भाई साहब। उसके बाहर भेजने के पीछे एक रीज़न ये भी है भाई साहब, उधर के पशु है ना जो कम दूध देते हैं उनको ये सूट नहीं करेगा, ये ज़्यादा दूध वाले पशुओं के लिए है।
जी जी। हाँ हाँ हाँ। जी जी।
जो पशु 10-12 या 8-7 किलो दूध देते हैं उनके लिए वो अलग कट्टा है, 1400 रुपये का बैग है, उनको वो दे सकते हैं।
ठीक है। अच्छा। ठीक है।
ये तो जो 15 किलो या 15 किलो से ऊपर जो दूध देते हैं, वो गाय हो भैंस हो कोई दिक्कत नहीं, उसको देना है।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
दूध से आधा भैंस को देना है, गाय को 400 ग्राम देना है 1 लीटर दूध के पीछे।
जी। अच्छा, एक लीटर दूध पे 400 ग्राम।
हाँ जी, गाय को
अगर मान लो 10 किलो दूध दे रही है तो 4 किलो के करीबन जो।
4 किलो, गाय को 2 किलो सुबह 2 किलो शाम को, और पूरे दिन की डाइट है।
अच्छा, ये टोटल पूरा दिन की जो डाइट है वो आपने।
इसके अलावा कुछ नहीं देना आपने।
ठीक है। अच्छा।
एक महीने बाद देखोगे आपकी गाय आपकी भैंस का शरीर में सुधार हो गया, उसकी चमड़ी के कलर में चेंज हो गया, और आपके दूध जो पशु दूध दे रहा है उसके दूध के टेस्ट में चेंज मिलेगा भाई साहब आपको।
हम्म हम्म। जी। हाँ। बहुत बढ़िया जी।
ये गारंटी हमारी। आप लैब करवा के शुरू करो, उसके दूध में फैट कितना है, केमिकल कितना है, वो मेडिसिन वगैरह कितना आ रहा है दूध में, जहर कितना आ रहा है, सारी चीज़ों की लैब करवा के डालो।
ठीक है सर। हम्म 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 हम्म। रामकेश जी, कितना टाइम हो गया आपको ये काम करते हुए?
9 साल हो गए भाई साहब काम कर दिया, तो वैसे प्लांट लगाना हो गए 4.5 साल।
9 साल हो गए। साढ़े चार साल।
उससे पहले रिटेल का काम था अपना। हाँ जी,
अच्छा, रिटेल का काम था, अब आपका होलसेल का काम है।
होलसेल के ये प्लांट लगा लिया,
ठीक है जी। तो देखो, काफ़ी वर्षों पुराना जो अनुभव है वो, और पिछली वीडियो में आप एक बात कह रहे थे कि धंधा कोई भी बुरा नहीं होता, है ना।
कोई भी बुरा नहीं होता भाई साहब।
आपने प्लान किया था कि मैं ये करूंगा, अब आगे बच्चों को भी क्या करके जाएंगे कि क्या करना है, यही करें।
कोशिश करेंगे यही करें, बढ़िया प्लेटफार्म दे उनको, लोगों को एक ऐसा प्लेटफार्म दे जिस पे लोग आंख मीच के विश्वास कर सकें।
ये देखो जी जी, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है सर। तो आ, अब आएंगे आपकी जो स्कीम है, स्कीम के ऊपर कैसे 10 किलोमीटर 10 बैग लेने पे
10 बैग लेने पे होम डिलीवरी फ्री है जी, ऑल Haryana, ऑल Haryana.
ऑल Haryana कहीं पे भी मंगवाए, बताएं प्लीज।
एक रिक्वेस्ट भी रहती कस्टमर से, कई कस्टमर ऐसे हैं 10 की स्कीम का फ़ायदा उठा के प्रत्येक 10वें दिन या 12वें दिन दोबारा बुला लेते हैं।
हाँ हाँ,
हाथ जोड़ के सबसे रिक्वेस्ट है भाई, एक महीने का राशन एक बार में मंगवा लिया करो,
तो उसमें कहीं ना कहीं आपके जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो बढ़ जाती है,
वो तो बढ़ ही जाती साथ में, टाइम टाइम खराब होता है, बार बार एक कस्टमर के पास जाते हैं तो टाइम भी खराब होता है भैया,
टाइम टेकिंग प्रोसेस भी है। बिल्कुल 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 जी जी। और जबकि एवरेज निकालें तो महीने में माल उसने उतना ही लेना है, लेकिन आपकी जो सरदर्दी, आपकी हेडेक है वो बढ़ जाती है।
उतना ही लेना है। हाँ, वो बढ़ जाती है थोड़ा, बाय रिक्वेस्ट है तो उसको अपने ऑर्डर को एक महीने का बनाए।
जी। हम्म।
कोई नए कस्टमर के लिए कोई भी कंप्लेंट आती है जी, चिंता ना करा करो, हमारा फ़ोन किसी भी टाइम मिला सकते हो।
तो देखें जी, हम्म। हाँ। जी जी,
कंप्लेंट आपको कोई आई है तो हमें कॉल करो, आपका हर समस्या का समाधान हम करेंगे जी।
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया
फीड से रिलेटेड जो भी आपकी समस्या होगी उसको सोल्व आपके घर पे करके देंगे।
जी जी, ठीक है सर।
तो देखें जी, आ, अगर किसी तरह की कोई शिकायत या फिर कोई सजेशन, कोई सुझाव है आप लोगों के पास, तो जो उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स है वो रेगुलरली हमारी स्क्रीन पे चल रही है, आप इनसे संपर्क करें। और ये है जो ब्रांड है इनका, S R cattle feed plant के नाम से जो फर्म है वो, और रसधारा के नाम से जो एक ब्रांड है वो आ, आजकल इन्होंने मार्केट में उतार रखा है। काफ़ी पॉजिटिव रिव्यूज़, काफ़ी पॉजिटिव जो फीडबैक है वो। और पशुपालक भाइयों से कहीं ना कहीं मैं कहूँगा एक आग्रह भी किया है कि अगर आप 30 बैग एक महीने में आपकी जो कॉस्ट है, आपकी जो इतना लग जाता है, तो 30 बैग्स को कोशिश करें एक ही बार में कहीं ना कहीं मंगवाने की, क्योंकि इन्होंने अपना ट्रांसपोर्टेशन भी देखना है और मैं कहूँगा टाइम भी देखना है, तो इनका भी दो पैसे की जो बचत है।
लागत है। हम्म।
देखिए जी, हम सब ये जब हमारे फेवर में मिलकर के इतना सोच रहे हैं तो हमें भी इनके बारे में थोड़ा सा सोचना चाहिए। लास्ट में आपको यही मैसेज जाता है। तो रामकेश जी, एक वो आप बता रहे थे, आ, इसका, इसकी कॉस्ट अभी साढ़े सत्रह सौ रुपये।
अभी साढ़े सत्रह सौ है जी, दो अगस्त 2023 को, कल का।
हम्म, दो अगस्त को हम वीडियो कवर कर रहे हैं, तो आज की जो कॉस्ट है वो,
हाँ, साढ़े सत्रह सौ रुपये बैग है जी, उनचास के जी का।
तो ये कब तक रहेगी, कितने दिन तक वैलिड?
पता नहीं भाई साहब, क्वालिटी सेम रहेगी, रेट का पता नहीं, रेट का कल का भी नहीं पता, सोलह सौ हो जाए, अठारह सौ हो जाए, कोई पता नहीं,
कोई रेट का पता नहीं। मन अच्छा, तो मान लो मैं कल जैसे वीडियो अपलोड करूं, परसों करूं, तो पता नहीं बढ़ भी सकता है, घट भी सकता।
घट भी सकता है।
ठीक है सर,
रेट से कोई मायने नहीं रखता, क्वालिटी से मायने रखता।
क्वालिटी आपकी वही मिलेगी।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो जी कीमत मायने नहीं रखती, क्वालिटी मायने रखती है। फाइनल फॉर्म्स में जो बैग्स हैं वो इनके आप देखें। और सर जो 10-12 किलो दूध वाली भैंसों के लिए कौन से बैग्स हैं, एक बार कौन सा फीड है वो भी बता दीजिए, ताकि हमारे पशुपालक भाई जो इस तरह का पशुधन रखते हैं उनके पास भी एक ऑप्शन आ जाए।
वो चौदह सौ रुपये का बैग है साहब। ये
तो एक और इनका ब्रांड है, एक और जो पैकिंग है बैग की वो आप यहाँ पे देखें, नीले रंग का जो कट्टा है ये चौदह सौ रुपए का आपने देना है।
ये सब नीला कट्टा है साहब। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो भैंस जो 8 से 10-12 किलो तक को जो दूध देती है उसके लिए ये ठीक है।
उसके लिए सफिशिएंट है जी, कोई दिक्कत नहीं।
तो इसमें क्या खास ऐड कर रखा है और इनमें क्या खास ऐड कर रखा है?
इसमें प्रोटीन बढ़ा रखे हैं, उसमें थोड़े प्रोटीन कम है, एनर्जी सोर्स थोड़ा ज़्यादा है।
ठीक है, थोड़े से प्रोटीन कम है। अच्छा जी,
जो पशु दूध से नाट गया उसके लिए भी ये सबसे बढ़िया है।
अच्छा, तो जो ड्राई कैटेगरी में है उसको आप ये फीड दे सकते हो।
हाँ जी, ड्राई कैटेगरी में है उसको ये दे सकते हैं जी।
तो इसके ऊपर भी सेम जो टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई होंगी, जैसे 10 बैग्स पे ट्रांसपोर्टेशन फ्री ऑफ कॉस्ट और वो सारी चीज़।
हाँ जी, स्कीम सेम है जी, सेम है, फ्री है जी पूरे Haryana में जी।
ठीक है, तो हम्म,
और जो भाई डीलर हैं भिन्न भिन्न कंपनियों के उब चुके हैं या अपने कस्टमर ख़राब कर चुके हैं या अलग अलग कंपनियों के मेडिसिन केमिकल मिले फीड बेच के परेशान हो चुके हैं, एक बार प्लांट विजिट ज़रूर करें और एक बार बैग को बेच कर ज़रूर देखें।
जी हाँ। हाँ। जी जी हाँ। अच्छा,
हम आपकी पूरी मदद करेंगे भाई जी।
ये देखो जी, काफ़ी अच्छा जो मैसेज है वो जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं उनके लिए भी कुछ ना कुछ मैं कहूँगा सुनहरा मौका। अगर आप भी इस ब्रांड को मार्केट में सप्लाई करते करते थक चुके हैं, जो आपका पुराना माल है उसको कोई पूछ नहीं रहा, तो इन्होंने कहा है कि एक बार हमारा ब्रांड कहीं ना कहीं उतार करके देखे। काफ़ी पॉजिटिव फीडबैक, काफ़ी पॉजिटिव जो रिव्यूज़ हैं वो कस्टमर्स के कहीं ना कहीं मिलने शुरू हो जाएंगे।
मदद मदद करेंगे भाई के साथ में मिलके।
बहुत बढ़िया Ramkesh Sir जी।
ये गाड़ियाँ लोड हैं,
तो ये कहाँ जाएंगी अभी?
ये बल्लमगढ़ जाएगी साहब, ये सुबह सुबह निकले, ये खेड़ी चौपटा जाएगी, ये अभी जाने वाली है, छोटी गाड़ी है।
ये गाड़ी बल्लभगढ़ जा रही है, ठीक है। ये आपकी छोटी गाड़ी लोकल के लिए, बड़ी गाड़ी जो आपका लंबा सफर, लंबा जो रूट रहता है उसके लिए, ठीक है।
हाँ जी, हाँ, और दो गाड़ी जा चुकी है,
तो इसमें कितनी क्वांटिटी है अभी?
इसमें नब्बे बैग हैं भाई साहब।
90 बैग्स। और इसमें सर 25 बैग्स।
हाँ जी, इसमें तो पच्चीस बैग हैं। हाँ जी,
तो पीछे जो गोडाउन है सारा रॉ मटेरियल आपका भरा है इसमें पूरे का पूरा
देख लो, कोई भी चीज़ आपको हल्की फुल्की कोई भी नहीं मिलेगी सब।
जी। तो ग्राइंडिंग मशीन से लेकर के आप जो रॉ मटेरियल है वो इनका आप देखें, कह रहे हैं किसी भी चीज में रॉ मटेरियल की क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा किसी तरह का, और कोशिश कर रहे हैं पशुपालकों के बीच में बने रहें, अच्छी क्वालिटी वाली जो चीजें हैं वो ऐड करके। गेहूं आप यहाँ पे देखें बैग्स में बिल्कुल पैक हो रखे हैं, कौन से हैं वो आप यहाँ पे देखें।
एक बात और बताना चाहेंगे भाई साहब,
बताएं Ramkesh Sir
हम जहाँ से माल खरीदते हैं, कोई भी भाई उन भाइयों को जानता है तो उनसे भी पूछ सकते हैं भाई रामकेश किस हिसाब का माल खरीदता है।
जी। अच्छा, ठीक है।
और जिनसे हम माल खरीदते हैं वो इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपने नियर अपने नियर डियर को बताएं भाई रामकेश कैसा बंदा है, कैसा माल खरीदता है, कैसे पेमेंट देता है, कैसा क्या स्वभाव है उसका, ये सब।
कमेंट्स के माध्यम से, बिल्कुल जी जी जी। और उधार क्रेडिट का कोई तो सारा नगद सिस्टम है आपका, ठीक है।
उधार नहीं होगी भाई जी, सॉरी सॉरी, उधार के लिए सॉरी।
नहीं सर अच्छी बात है, देखो धंधे में अगर उधार करने लग गए तो फिर बात नहीं बनेगी, मैं कहूँगा, है ना।
कहाँ तक, कहाँ तक कर पाएंगे भाई जी?
और आज अगर खुश होकर के कहीं ना कहीं उधार में लेकर के जा रहे हैं तो कल आंखें भी उनकी देखने को मिलेंगी और फिर भाईचारा खराब हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, भाईचारा और ख़राब हो जाएगा। उधार के लिए सॉरी,
दूसरा जो क्लाइंट और एक जो रिलेशन है अपने वो भी खत्म ही हो जाएंगे, है ना, ठीक है।
वो भी ख़राब हो जाते हैं भाई जी।
तो चलिए सर, बार बार शुभकामनाएं। आपने अच्छी जो फीड है वो हमारे पशुपालक भाइयों को वीडियोस के माध्यम से दिखाई और काफ़ी अच्छा जी फीड है। मैं पर्सनली मैं कमिट करता हूँ इस चीज़ को, आप एक बार यूज़ करके देखें, काफ़ी अच्छा जो आपको महसूस होगा, न सिर्फ आपको बल्कि कहीं ना कहीं आपके पशुधन को भी। तो Ramkesh Sir और बताएं क्या कुछ?
ये भाई साहब जैसे अपने Haryana की पहचान है मुर्रा, मुर्रा भैंस Haryana की पहचान है।
जी जी,
मुर्रा के लिए जो फीड है वो ये पहचान बन चुका जी पूरे Haryana में।
हाँ हाँ जी जी,
सबसे बढ़िया फीड आप अगर पहली बार यूज कर रहे हैं, आपको आज तक का सबसे बढ़िया फीड आपको लगे तो यूज करो, नहीं तो कॉल कर दे, वापस आ जाएगा।
हम्म हम्म, अच्छा, तो रिटर्न पॉलिसी भी है आपकी, अगर समझ में नहीं आए या फिर आपका पशु नहीं खा रहा है, अच्छा नहीं महसूस हो रहा तो?
हाँ जी, कोई दिक्कत नहीं भाई साहब, वापिस हमारा है जी, वापिस हमारा है। आपके पशु ने आज तक ऐसा फीड खाया हो, इस चीज़ की गारंटी है हमारी।
हाँ जी जी,
ये हमारे वाला ही खाया तो भले अलग बात है।
अच्छा, और अगर उसको पसंद नहीं आया तो आप वापस भी मंगवा लो, तो उसके ट्रांसपोर्टेशन कैसे, वो आपका है।
हाँ जी, वापिस होगा भाई जी, वो हमारा है। हाँ जी,
ये देखो जी, मेरे हिसाब से इससे सस्ता कुछ हो नहीं सकता आज के दिन। लेकर के जाओ तो भी ट्रांसपोर्टेशन फ्री ऑफ कॉस्ट, वापस आ रहा है तो भी ट्रांसपोर्टेशन फ्री ऑफ कॉस्ट।
एक परसेंट भी कस्टमर ऐसे नहीं है भाई साहब जहाँ से वापस करना पड़ा हो, एक परसेंट भी।
अच्छा, बहुत बढ़िया सर, तो हम तो खुद चाहते हैं जी।
हाँ जी, पूरे दिन में दो सौ ढाई सौ बैग बेचते हैं, एक कट्टा भी वापस नहीं होता जी कभी भी किसी भी टाइम।
जी ठीक है, बहुत बढ़िया।
किसी भाई का कोई कंप्लेंट है कॉल करो, कोई दिक्कत नहीं है।
तो देखो जी जी, तो आपको हर समस्या का समाधान मिलेगा, न सिर्फ समा-, समाधान बल्कि क्वालिटी वाला फीड मिलेगा। तो आज की वीडियो थी S R cattle feed plant Barwala से, और मैं कहूँगा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। जल्द ही मिलेंगे फिर किसी नए पशुपालक के घर या किसी बड़े डेयरी फार्म पर। तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद। जय जवान जय किसान।